Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. BPSC TRE 3 का जो विज्ञापन है वो सत्तासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों पर जारी किया गया है, जिसकी परीक्षा हो चुकी है। वन टू ट्वेल्थ की सभी परीक्षाएं सकुशल संपन्न हो चुकी हैं। अब बड़ा सवाल है कि किन अभ्यर्थियों का चयन होगा, कट ऑफ कहाँ तक जा सकता है। तो बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कट ऑफ की और जानने की कोशिश करेंगे कि कितना एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपका हो सकता है। ठीक है, सबसे पहले तो ये रिक्वेस्ट है बीपीएससी से, बिहार सरकार से कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट पर काम होना चाहिए। यदि सत्तासी हज़ार सात सौ चौहत्तर पदों पर विज्ञापन आया है तो इतनी सीटें भरनी चाहिए इसी भर्ती से ही, क्योंकि टीआरई वन में भी हमने देखा, टीआरई टू में भी देखा कि सीटें खाली रह जा रही हैं, अभ्यर्थी परेशान हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स से ऊपर नंबर लाने के बावजूद, सीटें खाली रहने के बावजूद नौकरियां नहीं मिल पा रही हैं। इसका सबसे बड़ा कारण है कि एक अभ्यर्थी का कई जगह पर सिलेक्शन होना। जैसे मान लीजिए कोई बीएड कैंडिडेट है, वो six to eight, nine tenth, eleven twelfth तीनों स्तर के लिए आवेदन किया हुआ है, तीनों जगह वो क्वालिफाई हो सकता है। ऐसे ही डीएलएड कैंडिडेट यदि उसने ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड किया है तो वन टू फाइव और सिक्स टू एट दोनों के लिए आवेदन कर सकता है, करता ही है, दोनों जगह सिलेक्शन भी हो सकता है। तो ऐसे में बीपीएससी ये करता है कि उनका रिजल्ट हर वर्ग में जारी कर देता है, जहां वो ज्वाइन करते हैं करते हैं, बाकी की सीटें खाली रह जाती हैं। हालांकि टीआरई वन में कोर्ट का आदेश आ गया है कि सप्लीमेंट्री आपको देना होगा, लेकिन टीआरई थ्री में नोटिफिकेशन में ही ये प्रावधान कर दिया गया है कि इसका कोई भी सप्लीमेंट्री यानी पूरक रिजल्ट नहीं आएगा। तो इस पर एक बार फिर से सरकार को और बीपीएससी को सोचने की आवश्यकता है। आप लोग भी ये मांग लगातार उठाइए और इस पर सरकार कुछ न कुछ विचार करे। बात करेंगे अब हम लोग वर्गवार यानी वन टू फाइव की। तो वन टू फाइव में टोटल देखेंगे अट्ठाईस हज़ार छब्बीस सीटें हैं, ठीक है, जिसमें अनारक्षित, ईडब्ल्यूएस यानी कैटेगरी वाइज सीटें बटी हुई हैं। जब कट ऑफ की बात होती है तो बहुत सारे लोग नाराज़ हो जाते हैं, कुछ लोग खुश हो जाते हैं, कुछ लोग कहते हैं आपने ज़्यादा बताया, कुछ लोग कहते हैं आपने कम बताया। देखिए दोस्तों, कट ऑफ का एग्जैक्ट जो डेटा है वो प्रेजेंट टाइम में किसी के भी पास नहीं है, बीपीएससी के अध्यक्ष के भी पास नहीं है, क्योंकि अभी ओएमआर की स्कैनिंग हो रही है। अभी जल्दी आपको ओएमआर जारी होगा। खबर है कि जुलाई में ही ओएमआर आप अपना डाउनलोड कर पाएंगे, अगस्त के फर्स्ट वीक में आंसर किया जाएगी, तो आप एग्जैक्टली मिला पाएंगे कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। और आरक्षण संबंधी मामला जैसे ही कोर्ट से क्लियर होता है रिजल्ट आपका जारी कर दिया जाएगा। अगस्त में ही रिजल्ट देने की तैयारी है। तो अभी किसी को नहीं पता है कि कट ऑफ कितना जाएगा। ठीक है, एक हम लोग एनालिसिस यहाँ पर कर रहे हैं। टीआरई वन का कट ऑफ आपको पता है कि 67 गया था यूआर मेल का और 57 गया था यूआर फीमेल का। वन टू फाइव और सिक्स टू एट में महिलाओं को 50% का आरक्षण है, तो 10 नंबर का अंतर होता है मेल फीमेल में। ठीक है, तो ये जो अंतर है वो टीआरई थ्री में भी देखने को मिलेगा। टीआरई वन से ज़्यादा ही कट ऑफ इस बार जाएगा, ये तय है, क्योंकि टीआरई वन में प्राइमरी की सीटें बहुत ही ज़्यादा थी, अस्सी हज़ार के आसपास थी। इस बार अट्ठाईस हज़ार है। हालांकि बहुत सारे जो क्रीम स्टूडेंट थे वो सेलेक्ट हो गए उन भर्तियों में, फिर भी कंपटीशन तो है ही है, ठीक है। एक सीट पर लगभग चार से साढ़े चार अभ्यर्थियों का फाइट है प्राइमरी में, ठीक है। तो हमारा ये मानना है, जो हमारा अनुमान है, जिस प्रकार का पेपर आया है और जिस प्रकार से सीटों की संख्या है, इस बार यदि आप 75 से 80 के आसपास नंबर ला रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ हैं। You are mail की मैं बात कर रहा हूं, जिसका कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाता है, ठीक है। मेल से फीमेल में कट ऑफ का जो अंतर है 10 का होगा, 9 से 10 मार्क्स का, तो ये आप समझिएगा, ठीक है। किसी को कट ऑफ ज़्यादा लग सकता है, लेकिन जो कंपटीशन का लेवल है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, 75 से 80 हमारा अनुमान है, ठीक है। और फीमेल्स में फिर 10 नंबर आप कम कर लीजिएगा। ऐसे जब आप कैटेगरी में आएंगे तो 3 से 4 4 नंबर, 5 5 नंबर कैटेगरी में कम होता रहेगा और मेल फीमेल में जो अंतर है वो 9-10 नंबर ही मेंटेन रहेगा, ठीक है। तो ये हमारा एनालिसिस है। बाकी कुछ लोग 90-95 भी बता रहे हैं। हमारा मानना है कि कट ऑफ उतना ज़्यादा नहीं जाएगा, क्योंकि पेपर इतना आसान भी नहीं था। स्टूडियो में और घर पर सभी पेपर आसान लगते हैं, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में जो प्रेशर सिचुएशन होता है उसमें प्रश्नों को हल करना एक तय समय सीमा में वो बड़ा एक चैलेंज होता है। तो ऐसे में बहुत ज़्यादा कट ऑफ तो नहीं जाएगा, लेकिन 75-80 भी कोई कम नहीं होता है, ठीक है। तो ये हमारा फ़िलहाल का अनुमान है 1 टू 5 के लिए। 6 टू 8 की बात करें तो यहाँ पर विषयवार भर्ती होती है। गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में कट ऑफ ज़्यादा रहने वाला है, क्योंकि जो पेपर था वो सामान्य ही आया था, जिस प्रकार से आता है वैसे ही आया था। बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार तैयारी कर रहे थे, TRE 3 में समय भी ज़्यादा मिला। तो गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में हमारा ये अनुमान है कि जो कट ऑफ है वो 80 के आसपास जा सकता है, प्लस माइनस 5 मैं लेकर चलूँगा सभी वर्ग में, सभी कैटेगरी में। और वहीं पर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में कट ऑफ कम जाने वाला है। इसका जो पेपर था वो काफ़ी अलग इस बार आ गया। बच्चों ने बताया कि काफ़ी टफ था, इसमें कट ऑफ कम जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं और 70 के आसपास, ठीक है, इससे कम में भी चयन अंग्रेजी में हो सकता है। और फिर हिंदी की बात करें तो इसका भी कट ऑफ इंग्लिश के ही आसपास रहेगा, थोड़ा सा हाई जा सकता है, ठीक है। तो फिलहाल 75 से 80 एक अनुमान है, 1 टू 5 हो या 6 टू 8 हो या कोई भी विषय हो, ठीक है। 9 टेंथ की बात करें हम लोग तो 9 टेंथ का जो कट ऑफ है वो TRE 2 जैसा ही रहने वाला है, एक दो प्रश्न ऊपर नीचे हो जाए वो बात अलग है, ठीक है। तो आप चाहें तो एक बार TRE 2 का कट ऑफ जो ऑफिशियल है बीपीएससी वाला वो देख सकते हैं। कट ऑफ काफ़ी हाई गया था पिछली बार और इस बार भी हाई ही जाने के चांसेस हैं। 16,970 इस बार सीटें हैं, 6 टू 8 में 19,645 सीटें हैं, ठीक है। तो 85 टू 90 कट ऑफ जाने की उम्मीद है। बाकी विषयवार आप चाहें तो प्रीवियस कट ऑफ को देख सकते हैं, ठीक है। और सबसे जो कम कट ऑफ रहेगा इस बार वो एलेवन ट्वेल्थ का रहने वाला है, ठीक है। एलेवन ट्वेल्थ में कुल जो सीटों की संख्या है वो बाईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर है और इसमें पैंसठ से सत्तर पर भी चयन हो सकता है। बाकी विषयवार ही कट ऑफ बनती है, आप लोगों को पता है। और इसका भी जो कट ऑफ है वो प्रीवियस ही जैसा रहेगा, दो तीन प्रश्न एक्स्ट्रा जा सकता है। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों को देनी थी। कितने लोग संतुष्ट हैं इस कट ऑफ से, कितने लोग नहीं हैं, बताइएगा कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.